अगर आपने चित्रकला की बिल्कुल भी तैयारी नहीं किया, बिल्कुल कम समय बचा है, अगर आप भी चाहते हैं चित्रकला में आपको पैंसठ प्लस नंबर मिले या सत्तर में सत्तर नंबर मिले तो इस वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आप देख सकते हैं बिल्कुल वायरल पेपर आपके सामने आ गया, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ऐसा ही पेपर क्या होगा आपको छह मार्च दो हजार चौबीस को मिलने वाला है। आठ सौ सत्रह एच एस क्या हो गया, तरह से हंड्रेड परसेंट क्या हो गया वायरल हो गया और हंड्रेड परसेंट ऐसा ही पेपर क्या होगा बोर्ड परीक्षा दो हजार चौबीस में सामने आने वाला है। देख सकते हैं पेपर क्या किया गया, बारह पेजों में दिया गया। अगर इस पेपर को मैं दिखाने की कोशिश करूं तो आप लोग देख सकते हैं सभी प्रकार के प्रश्न इसमें दिए गए हैं। आप देख सकते हैं इस वायरल पेपर में सभी प्रकार के प्रश्न दिए गए हैं। जैसा पेपर आपका आने वाला है देख सकते हैं सभी प्रकार का प्रश्न आपको दिया गया, चाहे के भी बहुविकल्पी प्रश्न दिए गए और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं प्राविधिक कला के भी बहुविकल्पी प्रश्न आपको इस वायरल पेपर में दिया गया, सभी प्रकार का प्रश्न दिया गया है। यहाँ पे प्रश्नों का आपको सोल्यूशन कराने वाला हूँ। यहाँ पे खंड ख भी दिया गया जिसमें आपको प्राकृतिक दृश्य चित्रण मिलेगा, ये भी आपको दिया गया है। यहाँ पे आलेखन भी दिया के लिए आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे प्राविधिक कला के प्रश्न दिया गया, यानी इस पेपर में सब कुछ आपको दिया गया, जैसा पेपर आपको आने वाला है बिल्कुल वैसा ही पेपर आपको दिया गया। आप देख सकते हैं भारतीय चित्रकला का भी प्रश्न दिया गया, सब कुछ आपको दिया गया है। पेपर छह मार्च को आने वाला है, सब कुछ इसमें दिया गया। देख सकते हो कि जो पेपर इतना ज्यादा वायरल और इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना, अगर एग्जाम से मात्र एक घंटे पहले क्या करते हैं इस पेपर का सोल्यूशन देख लेते हैं ना, अच्छा दो हजार चौबीस में छह मार्च को आपको पैंसठ प्लस नंबर पाने से कोई नहीं रोक। इस वीडियो को आप लास्ट देख लेते हैं ना तो आप क्या हो जाएंगे, अपने क्लास के सबसे टॉपर स्टूडेंट बनने वाले हैं। कला में आपका ही नंबर क्या होगा सबसे ज्यादा होगा। तो जो भी कला में टॉपर बनना चाहते हैं इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। एक प्रश्न आपको इस वायरल पेपर में दिया गया, बिल्कुल ऐसा ही पेपर क्या होगा आपको छह मार्च दो हजार चौबीस को देखने के लिए मिलेगा। तो सपना है कला में सत्तर में सत्तर नंबर पाने का, इस मोस्ट वायरल पेपर का सोल्यूशन जरूर देखें, क्योंकि ऐसा वीडियो आपको किसी भी चैनल पे देखने के लिए नहीं मिलेगा और ये जो वायरल पेपर अभी तक किसी के पास नहीं आया। तो चलिए स्टूडेंट्स इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले आपको आएगा आलेखन कला के प्रश्न मिलेंगे, यानी बीस प्रश्न आपको मिलेंगे, जिसका आंसर क्या करना आपको ओएमआर शीट पे देना है। इसके बाद से आपको बीस प्रावैधिक कला के प्रश्न मिलेंगे। छह मार्च को कोई एक ही करना, या तो आप आलेखन कला के प्रश्न करिएगा, नहीं तो ज्यामिति कला के प्रश्न करिएगा। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, दोनों प्रश्न आपको कराने वाला हूं। एक प्रश्न आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, थोड़ा सा वीडियो को जूम कर लेते हैं, यानी इन प्रश्नों को थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। उसके बाद से क्या करते हैं, इस सारे प्रश्नों का सोल्यूशन करा देते हैं। तो चलिए फाइनली हमने थोड़ा सा जूम कर लिया और देख सकते हैं आपको यहाँ पे पहला दिया गया आलेखन कला के प्रश्न। इसमें बता रहा है कि बीस नंबर का ये प्रश्न होगा, एक एक प्रश्न एक एक नंबर का होगा। देखिए पहला जो प्रश्न आपसे पूछा गया है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न पूछा गया है कि प्राथमिक रंग कितने होते हैं। आपको बताना है कि प्राथमिक रंगों की संख्या कितनी होती है, दो होती है, तीन होती है, छह होती है या सात होती है। तो बता दूं प्राथमिक रंगों की संख्या तीन होती है। तो यहाँ पे ख वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट प्रश्न आपको दिया गया है कि निम्न में से ठंडा रंग कौन सा है। आपको बताना कि इसमें से ठंडा रंग कौन सा है। लाल रंग होता है, नारंगी होता है, पीला होता है या हरा होता है। तो आप सभी को याद रखना है कि जो हमारा हरा रंग होता है वो ठंडा होता है। तो ग वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इस मोस्ट इंपॉर्टेंट वायरल पेपर में देख सकते हैं तीन नंबर का प्रश्न आपको दिया गया है कि पीला और नीला रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा। आपको बताना है कि अगर आप पीला में नीला रंग मिलाएंगे तो कौन सा रंग बनेगा, भूरा रंग बनेगा, हरा रंग बनेगा, नारंगी रंग बनेगा या बैगनी रंग बनेगा? तो अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, चूंकि ये पेपर आपको 6 मार्च 2024 को मिलने वाला है, तो एक एक प्रश्न को आप लोग तैयार कर लीजिए। आप सभी को बता दूं कि जब पीला में नीला रंग बनाएंगे तो हरा रंग बनेगा, तो ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए आपके सामने चार नंबर का प्रश्न आ गया, वायरल पेपर का वायरल प्रश्न आपको दिया गया। प्रश्न कह रहा है कि तटस्थ रंग कितने होते हैं, आपको बताना है कि तटस्थ रंग कितने होते हैं, चार होते हैं, एक होते हैं, या इसके अलावा दो और ऑप्शन आपको दिया गया है। इस वायरल पेपर के पेज को हम लोग पलट लेते हैं और हम चलते हैं इसके ऑप्शन को देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए और अभी ऑप्शन आपको दिया गया है, तीन दिया गया और दो दिया गया है। तो आप सभी को याद रखना है जो तटस्थ रंग होता है ना वो मात्र दो ही होता है, तो यहाँ पे घ वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। इस वायरल पेपर का देखिए पांच नंबर का प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट दिया गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न, इसको ध्यान से देखना है। प्रश्न कह रहा है कि कला शब्द किस भाषा का शब्द, आपको बताना है कि जो कला शब्द है वो किस भाषा का शब्द है, हिंदी का है, संस्कृत का है, पाली का है या बांग्ला का है। तो अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में बताइए। आप सभी को बता दूं कि यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ख वाला हो जाएगा, जो कला शब्द है संस्कृत भाषा का शब्द है, आपको याद रखना है। इस वायरल पेपर में देखिएगा आपको छह नंबर का प्रश्न कितना शानदार कितना लाजवाब दिया गया है। प्रश्न कह रहा है कि लाल में हरा रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा, आपको बताना है कि जब लाल में हम लोग क्या करेंगे हरा रंग मिलाएंगे तो कौन सा रंग बनेगा, पीला बनेगा, नारंगी बनेगा, भूरा बनेगा या बैगनी बनेगा। तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिया गया है, जल्दी से बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। लाल में आपको हरा रंग मिलाना है तो आप सभी को बता दूं इसका करेक्ट आंसर क वाला हो जाएगा। लाल में जब हरा रंग मिलाएंगे तो आपका क्या होगा, पीला रंग बनेगा। यहाँ पे सात नंबर का प्रश्न देखिए इस वायरल पेपर में कितना शानदार कितना इंपॉर्टेंट दिया गया। प्रश्न कह रहा है कि वर्ण का अर्थ क्या है, आपको बताना है कि जो वर्ण होता है उसका अर्थ क्या होता है, ध्वनि से होता है, चित्र से होता है, रंग से होता है या साफ रंग से होता है। बता दूं कि वर्ण का जो अर्थ होता है वो रंग से होता है, तो ग वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, आपको याद रखना है। आठ नंबर का प्रश्न देखिए इस वायरल पेपर में आपको क्या दिया गया है कि ओष्टवाल संबंधित है, आपको बताना है कि जो ओष्टवाल होता है वो किससे संबंधित होता है, तैल माध्यम से होता है, संयोजन से होता है, तूलिका से होता है या रंगों से होता है। तो आपको याद रखना है कोष्टवाल का संबंध रंगों से है, तो घ वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखिएगा नौ नंबर का प्रश्न कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको दे दिया गया है इस वायरल पेपर में। प्रश्न आपको दिया गया है कि लाल और हरा रंग है, आपको बताना है कि लाल और हरा रंग है। ऑप्शन आपको दिया गया, आपको उष्ण रंग दिया गया है, तटस्थ रंग दिया गया है, द्वितीयक रंग दिया गया और विरोधी रंग दिया गया। तो आपको बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो आप सभी को बता दूं कि लाल और हरा जो होता है ना वो विरोधी रंग होता है, तो घ वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे वायरल पेपर में देखिए दस नंबर का प्रश्न भाई कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट दिया गया है। प्रश्न कह रहा है कि भारत का राष्ट्रीय ध्वज है, वर्णी है, वर्णहीन है, बहुवर्णी है या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे भाई आपको याद रखना है कि जो भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज है ना वर्णी है, मतलब इसमें क्या है एक से अधिक रंग है, तो जिसमें एक से अधिक रंग होता है उसे बहुवर्णी बोला जाता है। तो इस भारत के तिरंगे का सम्मान करते हैं, प्रेम करते हैं, तो प्लीज इस वीडियो को क्या करेंगे, लाइक कर देंगे। चैनल पे पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। कमेंट सेक्शन में भारत माता की जय जरूर लिखिएगा। चलिए आपको कराते हैं ग्यारह नंबर का प्रश्न। तो यहाँ पे क्या करते हैं वायरल पेपर के पेज को पलटते हैं और हम आ जाते हैं ग्यारह नंबर के प्रश्न पे। ग्यारह नंबर का प्रश्न हमको क्या दिया गया इस वायरल पेपर में प्रश्न दिया गया है कि एक चित्र के लिए सबसे महत्वपूर्ण घटक है, आपको बताना है कि एक चित्र के लिए सबसे महत्वपूर्ण घटक क्या होता है, आलेखन होता है, विरोधी रंग होता है, संयोजन होता है या अच्छा फ्रेम होता है। तो आप सभी को बता दो भाई, एक चित्र के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण घटक होता है वो संयोजन होता है, तो गोबल ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे बारह नंबर का प्रश्न आपको दिया गया है कि बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं। यहाँ पे चार प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं या छह प्रकार के होते हैं। तो आप सभी को बता दो कि बनावट की दृष्टि से जो आलेखन होता है चार प्रकार का होता है, तो कवल ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे तेरह नंबर का प्रश्न देखिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट दिया गया है। प्रश्न कह रहा है कि किनारी डिजाइन का प्रयोग किया जाता है, आपको बताना है कि किनारी डिजाइन का प्रयोग किसके लिए किया जाता है। फर्श के केंद्र के लिए किया जाता है, साड़ी के किनारे के लिए किया जाता है, छत के केंद्र के लिए किया जाता है या तकिए के केंद्र के लिए किया जाता है। तो हमारा ऑप्शन करेक्ट हो जाना चाहिए। जो किनारी लिखा हुआ है और साड़ी का किनारी, यहाँ पे भी किनारी लिखा हुआ है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ख नंबर होना चाहिए जहां तक मुझे लग रहा है। प्रश्न में आपको कोई डाउट होगा, अगर लगता है कि हमने गलत आपको बताया तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। यहाँ पे वायरल पेपर का देखिए चौदह नंबर का प्रश्न कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट दिया गया है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट बोर्ड परीक्षा में प्रश्न पूछा जाएगा। प्रश्न कह रहा है कि हरा रंग नेत्रों पर कैसा प्रभाव डालता है। तो अभी मैंने आपको बताया कि जो हरा रंग होता है ठंडा होता है, जब ठंडा रंग है जो ठंडा प्रभाव ही डालेगा तो खवल ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पंद्रह नंबर का प्रश्न देखिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट दिया गया। प्रश्न कह रहा है कि चित्र में गहरा रंग विशेषकर क्या दर्शाने के लिए होता है, घनत्व दिखाने के लिए, काली घटा दिखाने के लिए, अंधेरा दिखाने के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी को याद रखना है कि चित्र में जो गहरा रंग होता है वो घनत्व को दिखाता है, तो यहाँ पे कवल ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे देखिएगा आपको सोलह नंबर का प्रश्न दिया गया है कि एकांकी रंग संगति में कितने रंगों का प्रयोग किया जाता है। तो एकांकी का मतलब होता है एक रंग, तो यहाँ पे क वाला ऑप्शन ही आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा आपको दो और ऑप्शन दिया गया तो पेपर के पेज को हम लोग पलट लेते हैं और हम चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे। और ऑप्शन आपको दिया गया था तो ये आपका करेक्ट नहीं होगा। यहाँ पे सत्रह नंबर का प्रश्न आपको इस वायरल पेपर का करा देते हैं। प्रश्न कह रहा है रंगी तथा बैगनी निम्नांकित रंग के वर्गीकरण में कहां पर स्थित है, द्वितीयक में है, प्राथमिक है, ठंडे है या तटस्थ, यानी आपको बताना है जो तीन रंग हैं वो किसके अंतर्गत आएंगे। तो सत्रह नंबर का प्रश्न बहुत जानदार शानदार है। यहाँ पे बता दूं कि करेक्ट आंसर ये क हो जाएगा, ये द्वितीयक रंग है, आपको याद रखना है। अठारह नंबर का प्रश्न देखिए कितना लाजवाब आपको दिया गया है कि आकृतियों की पुनरावृत्ति करने के लिए किस पेपर का प्रयोग किया जाता है, साधारण पेपर का, चार्ट पेपर का, ट्रेसिंग पेपर का या कार्टिज पेपर का। तो आपको याद रखना है कि आकृतियों की पुनरावृत्ति करने के लिए हमें ट्रेसिंग पेपर का प्रयोग करना चाहिए, तो ग वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे 19 नंबर का प्रश्न देखिए बहुत ही शानदार, बहुत ही लाजवाब दिया गया। प्रश्न कह रहा है सरल रेखा लयात्मक होती है, हाँ नहीं कह नहीं सकते हैं, इनमें से कोई नहीं। तो आपको याद रखना कि सरल रेखा जो होता है ना वो लयात्मक नहीं होता, जो वक्र रेखा होता है वो लयात्मक होता है। तो यहाँ पे नहीं यानी ख वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 20 नंबर का प्रश्न एकदम 100% बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा और आपको बता दूं कि यह प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लगातार बोर्ड परीक्षाओं में पूछा गया और वायरल पेपर में भाई दिया गया, तो यह प्रश्न निश्चित ही पूछा जाएगा। प्रश्न कह रहा है कि लाल में सफेद रंग मिलाने से कौन सा रंग बनता है। आपको बताना है कि जब हम लोग क्या करते हैं, लाल में जब सफेद रंग मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनेगा।
नारंगी बनेगा, गुलाबी बनेगा, हरा बनेगा या बैगनी बनेगा। तो ये प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। इस प्रश्न का आंसर आप लोग क्या करिएगा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और जैसे पता है कि आपको इसका आंसर पता होगा, चूंकि ये प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसका कमेंट सेक्शन में आप लोग आंसर बताइएगा। तो जितने लोग कला में सत्तर में सत्तर नंबर फोड़ना चाहते हैं भाई, वो लोग इसका आंसर जरूर देंगे। इस आलेखन कला के बहुविकल्पी प्रश्न खत्म हो जाएंगे और पेपर में आपको दिया जाएगा अथवा, और यहाँ पर लिखेगा प्राविधिक कला, यहाँ पर भी आपको लिखेगा बीस नंबर, यानी आपको प्राविधिक कला करना है या आलेखन करना है, कहीं करना है। लेकिन इस पेपर में दोनों करा देता हूं, क्योंकि आप कौन सा करेंगे ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप लोग लास्ट में मुझे बताइए कि आप लोग कौन सा करेंगे, आलेखन कला के प्रश्न करेंगे या प्राविधिक कला के प्रश्न करेंगे। तो यहाँ पे देखिए प्राविधिक कला में भी आपको वही चीजें दिया गया है। पहला क्वेश्चन दिया गया है कि संपूरक कोण होता है, आपको बताना है कि संपूरक कोण जो होता है वो कितने अंश का होता है, तीन सौ साठ अंश का होता है, एक सौ बीस अंश का होता है, या इसके अलावा आपको दो और ऑप्शन आपको दिया गया, देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है एक सौ अस्सी दिया गया और साठ दिया गया। तो आप सभी को बता दूं कि संपूरक कोण का मतलब होता है जिन दो कोणों का योगफल एक सौ अस्सी अंश होता है उसे संपूरक कहते हैं। तो यहाँ पे गो वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए दो नंबर का प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है प्रश्न, ये भी प्रश्न बोर्ड परीक्षा में आएगा। प्रश्न कह रहा है कि वर्ग का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, आपको बताना है कि वर्ग का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, नब्बे का होता है, एक सौ अस्सी का होता है, पैंतालीस का होता है या साठ का होता है। तो आपको याद रखना कि वर्ग का प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है, तो कोवल ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कई प्रश्न बिल्कुल हंड्रेड परसेंट बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा, यानी वायरल पेपर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट भाई, इसके प्रश्न बहुत ज्यादा क्या होंगे बोर्ड परीक्षा में आएंगे। बिल्कुल ये प्रश्न क्या हो गए हैं बोर्ड परीक्षा में छप चुके हैं, तो इसको बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे प्रश्न कह रहा है एक मीटर में कितना सेंटीमीटर होता है, दस होता है, सौ होता है, हजार होता है या बीस होता है। तो आप सभी को पता है कि एक मीटर में क्या होता है, सौ सेंटीमीटर होता है, आपको याद रखना है। चार नंबर का प्रश्न आपको दिया गया कि घन का प्रत्येक फलक किस आकार का होता है। घन आप लोग देखे होंगे कुछ इस प्रकार का क्या होता है, आपका घन होता है। जैसे आप लोग लूडो का वो कैसा देखे होंगे ना, लूडो जो खेलते हैं, तो वहां पे जो पूछ रहा है कि घन का जो प्रत्येक फलक होता है वो किस प्रकार का होता है, गोलाकार होता है, वर्गाकार होता है, आयताकार होता है या त्रिभुजाकार होता है। तो घन का क्या होता है, वर्गाकार होता है। तो खवल ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे पांच नंबर का प्रश्न देखिए वायरल पेपर में कितना शानदार पूछा गया कि एक घन में कितने फलक होते हैं, चार होता है, आठ होता है, छह होता है या पांच होता है। तो यहाँ पे प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है। वाला हो जाएगा घन में क्या होते हैं, छह फलक होते हैं, आपको याद रखना है। यहाँ पे छह नंबर का प्रश्न देखिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट पूछा गया। प्रश्न कह रहा है एक पैमाने पर अधिकांश कितने प्रकार की माप अंकित की जा सकती है, दो प्रकार की, तीन प्रकार की, चार प्रकार की या पांच प्रकार की। करेक्ट आंसर यहाँ पे क वाला हो जाएगा। एक साधारण पर एक साधारण पैमाने पे दो प्रकार का माप हम लोग दिखा सकते हैं। यहाँ पे सात नंबर का प्रश्न देखिए इस वायरल पेपर में पूछा गया है कि दो वृत्तों के अंतर के बराबर एक वृत्त बनाने के लिए एक त्रिभुज का उपयोग किया जाता है। तो चलिए पेपर के पेज को हम लोग पलटते हैं और यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिया गया है, समबाहु त्रिभुज दिया गया है, विषमबाहु दिया गया है, समद्विबाहु दिया गया और समकोण दिया गया है। तो आपको बता दूं कि करेक्ट आंसर यहाँ पे क वाला हो जाएगा। यहाँ पे आठ नंबर का प्रश्न देखिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट दिया गया। प्रश्न कह रहा है एक सौ अस्सी अंश के कोण को क्या कहते हैं? सरल कोण कहते हैं, अधिक कोण कहते हैं, न्यून कोण कहते हैं या समकोण कहते हैं। तो आपको याद रखना है कि 180 अंश के कोण को हम लोग क्या कहते हैं? सरल कोण कहते हैं। तो यहाँ पे कवल ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कभी कभी रिजु कोण भी दे देता है, आपको याद रखना है, दोनों एक ही चीज है। यहाँ पे नौ नंबर का प्रश्न दिया गया है कि एक आयताकार कमरे में कितने ऊर्ध्वाधर फलक होते हैं? दो होता है, चार होता है, छह होता है या आठ होता है। तो ये भी प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी को पता है कि चार क्या होते हैं, ऊर्ध्वाधर फलक होते हैं, आपको याद रखना है। दस नंबर का प्रश्न देखिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको दिया गया प्रश्न कह रहा है कि एक सिरा वृत्ताकार है तो दूसरा सिरा होगा। तो आप सभी को पता है भाई जो बेरल होता है कुछ इस प्रकार का होता है, एक सिरा वृत्ताकार है तो दूसरा भी हमारा वृत्ताकार ही होगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर घ वाला हो जाएगा। ग्यारह नंबर का प्रश्न है कि आयत का प्रत्येक कोण कितना होता है, तो ये भी क्या होता है, नब्बे अंश होता है। तो ग वाला ऑप्शन करेक्ट है। यहाँ पे बारह नंबर का प्रश्न है कि यदि एक अर्धवृत्त में एक कोण नब्बे अंश का है तो दूसरा कितना होगा, तो अर्धवृत्त में टोटल कोण एक सौ अस्सी का होता है, तो एक नब्बे है तो दूसरा भी नब्बे हो जाएगा, आपको याद रखना है, ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वायरल पेपर का देखिए तेरह नंबर का प्रश्न बहुत ही ज्यादा बहुत ही इंपॉर्टेंट दिया गया है। प्रश्न कह रहा है कि यदि एक वृत्त में एक कोण 120 अंश का है तो दूसरा कोण होगा, तो जो पूरा वृत्त होता है ना इसमें जो कोण बनता है आपका 360 का होता है। अर्धवृत्त में आपका 180 अंश होगा बट पूरे वृत्त में 360 का होगा। तो हम कुछ नहीं करेंगे, 360 में से 120 को घटा देंगे। तो चलिए ऑप्शन को चेक कर लेते हैं क्या क्या हमको ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पे अगर आपको दिखाने की कोशिश करूं तो इस पेपर में आपको 20, 40, 100 और 240 है, तो हमारा घ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और चौदह नंबर का प्रश्न अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये भी प्रश्न बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट करेक्ट अंश के कोण में एक कोण 30 अंश का है तो दूसरा कोण कितना होगा, तो भाई दोनों मिला के 60 है तो एगो 30 है तो दूसरा 30 होगा, तो ख वाला ऑप्शन करेक्ट है। यहाँ पे पंद्रह नंबर का प्रश्न देखिए वायरल पेपर में क्या दिया गया है कि निम्न में से कौन सा बृहत कोण नहीं है, तो एक सौ अस्सी अंश के कोण को हम लोग बृहत कोण नहीं कहते हैं, तो क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे सोलह नंबर का प्रश्न देखिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट दिया गया है। प्रश्न कह रहा है कि किसी वृत्त का केंद्र सबसे बड़ी जीवा जीवा व्यास को बांटता है, तो ये दो समान भागों में बांटता है, तो क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सत्रह नंबर का प्रश्न आपको दिया गया है किसी त्रिभुज के बहिष्कोणों का योग कितना होता है, तो किसी भी त्रिभुज के बहिष्कोणों का योगफल जो होता है 360 अंश के बराबर होता है, तो ये चार समकोण के बराबर यानी नौ चौको छत्तीस, यानी ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और अठारह नंबर का प्रश्न आपको दिया गया कि निम्न से कौन सा अधिक कोण है, तो आपको बताना इसमें कौन अधिक कोण है, तो नब्बे अंश से अधिक नब्बे अंश से अधिक के कोण को क्या कहते हैं, अधिक कोण कहते हैं, तो यहाँ पे ग वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उन्नीस नंबर का प्रश्न है कि ज्यामितीय लेखन की रचना का आधार क्या है, रंग है, सांचे है। और इस पेपर के पेज को हम लोग पलटने की कोशिश करते हैं और यहाँ पे कुछ और भी ऑप्शन आपको दिया गया है, जैसे रेखाएं दिया गया और इनमें से कोई नहीं, तो यहाँ पे रेखाएं हो जाएगा, ग वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे बीस नंबर का प्रश्न आपको दिया गया वायरल पेपर में कि किसी वृत्त में कितने केंद्र हो सकते हैं, एक दो तीन चार, तो यहाँ पे किसी भी वृत्त में एक ही केंद्र होता है, तो यहाँ पे आपको क वाला ऑप्शन करेक्ट कर देना है। इसके बाद से देखिएगा बोर्ड परीक्षा में आपके सामने आएगा खंड ख और यहाँ पे लिखेगा भाई तीस नंबर आपको मिलेगा। जैसे देखिएगा यहाँ पे कुछ निर्देश भी इन्होंने दिया है, कह रहा है कि खंड ख के प्राकृतिक दृश्य चित्र अथवा आलेखन कला अथवा प्राविधिक कला में से केवल एक ही का करना है, मतलब आपको ध्यान देना है कि खंड ख में तीन चीज आपको देगा, एक प्राकृतिक दृश्य चित्रण देगा, एक आलेखन कला देगा और आपको प्राविधिक कला देगा। मतलब तीनों में से कोई एक ही आपको करना है, तीनों नहीं करना है तो आपको तीस नंबर मिलेगा। तो यहाँ पे सब कुछ आपको दिखा देता हूँ, इनको तैयार कर लीजिएगा। वायरल पेपर का प्रश्न है, बिल्कुल ऐसा ही पेपर आपके सामने आने वाला है। तो यहाँ पे देखिए प्राकृतिक दृश्य चित्रण में आपको क्या दिया गया है कि दिए गए drawing शीट, मतलब एक drawing शीट आपको मिलेगा, मतलब सादा पेज मिलेगा। तो कह रहा है कि दिए गए drawing शीट पर 20 गुणे 25 सेंटीमीटर के आयत में ग्रामीण दृश्य चित्रण कीजिए। मतलब ग्रामीण मतलब समझ रहे हैं ना, गांव का दृश्य दिखाना है। लेकिन यहाँ पे कंडीशन आपको दिया गया कि उसमें क्या क्या दिखाना है। उगता हुआ सूरज आपको दिखाना है, झोपड़ियों के पीछे छो-, छोटे बड़े पेड़ दिखाना है, सिर पर लकड़ी का गट्ठर रखकर लाती हुई ग्राम वाला दिखाना है। मतलब कोई महिला क्या करना दिखाना है जो अपने सर पे क्या कर रही है, गट्ठर लेके घूम रही है। कल में जल रंग अथवा पेस्टल रंग का प्रयोग करना है। तो आपको तभी मिलेगा जब आप लोग क्या करेंगे, बीस गुणे पच्चीस में बनाएंगे। बीस गुणे पच्चीस समझ रहे हैं, मतलब आयत बनाना है। तो यहाँ पे आपको दिया गया है लंबाई जो आपका होगा बीस होगा और चौड़ाई जो होगा पच्चीस होगा। मतलब याद रखिएगा ये आपका छोटा होगा, ये क्या होगा, बड़ा होगा। तो जैसा आपको कहेगा वैसा ही बनाना है। मतलब आपको लंबाई बीस सेंटीमीटर लेना है, चौड़ाई पच्चीस सेंटीमीटर लेना है। चूंकि हर एक टॉपिक, चूंकि हर एक पॉइंट पे आपको नंबर मिलेगा। जैसे यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे स्पष्ट लिखा हुआ है कि यहाँ पे सही रचना परिप्रेक्ष्य पे आपको दस नंबर मिलेगा। तो क्या करेंगे, संरचना सही बनाएंगे, मतलब बीस गुणे पच्चीस का बनाएंगे तभी आपको दस नंबर दिया जाएगा। संयोजन करेंगे अच्छे से तो आपको पांच नंबर मिलेगा और रंगों का चयन अच्छे से करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, दस नंबर मिलेगा। और आकर्षण एवं सामान्य प्रभाव पे आपको पांच नंबर मिलेगा। देख सकते हैं यहाँ पे हर एक चीज पे क्या किया गया, नंबर बांटा गया। तो बिल्कुल ध्यान से आपको देखना है, आपको देगा वैसा ही बनाना। लेकिन इस प्रश्न को बिल्कुल ध्यान से देख लीजिएगा। मैं कोशिश करूंगा स्क्रीन पर अगर कोई फिगर लग जाएगा इस टाइप का तो मैं लगाने की कोशिश करूंगा, अगर नहीं लगा पाता हूं फिर भी आप लोग देख लीजिएगा। लेकिन इस प्रश्न को बिल्कुल आप लोग तैयार करिएगा। इसके बाद से देखिएगा आपको अथवा करके दिया जाएगा आलेखन कला का, तो आप चाहे तो प्राकृतिक दृश्य को करिए, नहीं तो आप चाहे तो आलेखन कला को करिए। तो आलेखन कला में आपको क्या तैयार करना दिया गया है कि 20 सेंटीमीटर व्यास के वृत्त में पूर्ण इकाई वाले मौलिक आलेखन। देखिएगा 20 सेंटीमीटर का व्यास लिखा हुआ है। तो यहां पे आप सभी को समझा दूं कि ये वृत्त आपका है ना, जैसे मान के चलिए हमारे पास ये वृत्त है, तो व्यास का मतलब होता है यहां से लेके यहां तक, मतलब ये पूरा आपको 20 लेना है, मतलब इसका त्रिज्या इसका आधा होता है। तो ध्यान से आपको प्रश्न को पढ़िएगा, जब भी आपके सामने प्रश्न आएगा तो आप ये देख लीजिएगा कि वृत्त देगा, कभी कभी वर्ग भी देता है, कभी कभी आयत में भी बनाना होता है, तो जैसा देगा वैसे बना लेंगे। अगर वर्ग कहेगा तो चारों भुजाएं आपको बराबर लेना है, आयत कहेगा तो आमने सामने का आपको क्या करना है, बराबर लेना है। जैसे ये इसके बराबर होगा, ये इसके बराबर होगा। अगर वृत्त कहेगा इसमें नहीं तो व्यास देता है, नहीं तो त्रिज्या देता है। तो व्यास का मतलब हो गया बीस सेंटीमीटर पूरा, तो यहां पे आपको दस सेंटीमीटर क्या करना है, प्रकार को फैलाना है। खींचेंगे आप लोग गोला ना तो ऑटोमेटिक बीस सेंटीमीटर का हो जाएगा। तो आपको ध्यान देना है बीस सेंटीमीटर व्यास का क्या करना है, आपको गोला बनाना है। इसको हम लोग पलट लेते हैं और देखते हैं क्या क्या हमको दिया गया है। इधर इस पेपर में दिया गया है कि गोला खींचने के बाद जिसमें किसी भारतीय पुष्प कलियों पत्तियों का सुंदर संयोजन, ध्यान दीजिए किसी भी भारतीय पुष्प आप बना सकते हैं, मतलब जो भारत में पुष्प पाया जाता है, जैसे मान लीजिए कमल का फूल हो गया, गुड़हल का फूल हो गया, गुलाब का फूल हो गया, गेंदा का फूल हो गया, मतलब कुछ भी बना सकते हैं, लेकिन उसमें ध्यान देना कि भारतीय पुष्प होना चाहिए, उसमें पुष्प भी होना चाहिए, कली भी होना चाहिए, पत्ती भी होना चाहिए, का सुंदर संयोजन हो। आलेखन में मछली का लयपूर्ण संयोजन हो, मतलब उसके अंदर मछली भी दिखाना है। रंग योजना उत्तम हो, मतलब सही से क्या करना आपको रंगना है, मतलब प्राकृतिक दृश्य को भी आपको रंगना है और आलेखन कला को भी आपको रंगना है। और आगे लिखा गया आलेखन में कम से कम तीन संगत वाले जल रंगों का प्रयोग कीजिए, आलेखन में निम्न बिंदुओं पर ध्यान देना, वही चीज लिखा हुआ है। पे आपको दस नंबर मिलेगा, लयात्मक रेखांकन पे आपको पांच नंबर मिलेगा, उत्तम रंग संगत पे आपको दस नंबर मिलेगा और आकर्षण और सामान्य प्रभाव पे पांच नंबर मिलेगा। तो ये पॉइंट आपको ध्यान देना है, चूंकि ये पॉइंट आप लोग ध्यान देंगे तभी जाके आपको नंबर मिलेगा। तो इस फिगर को तैयार कर लीजिएगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद से आपको अथवा करके देगा, ये भी तीसरी नंबर का होगा, मतलब तीनों में से कोई एक ही करना है। प्राविधिक कला के भी प्रश्न आप कर सकते हैं, मतलब गणित के प्रश्न आएंगे। जैसे यहाँ पे देखिए सारी चीजें लिखा गया, आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। यहां से आपको प्रश्न दिया गया है। पहला प्रश्न कह रहा है कि तीन सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त खींचकर वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं खींचिए जो चालीस अंश के कोण पर मिलती है, तो इसको देख लेंगे। और फिर आपको दिया कि एक त्रिभुज अबोसो की रचना कीजिए जिसका परिमाप बारह सेंटीमीटर है तथा भुजाओं का अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात पांच है, तो इसको भी आप लोग देख लेंगे। और यहाँ पे गौ नंबर भी आपको मैं दिखा देता हूँ क्या दिया गया इस वायरल पेपर में। एक समद्विबाहु त्रिभुज बनाइए जिसका प्रत्येक आधार कोण पचास अंश का हो, इसके अंतर्गत एक अर्धवृत्त की रचना कीजिए, तो इसको भी देख लीजिएगा। और यहाँ पे किसी चतुर्भुज क ख ग क ख ग घ के क्षेत्रफल के बराबर त्रिभुज की रचना आपको करना है, या अंग आपको दिया गया है कि कीजिए जिसमें 25 सेंटीमीटर एक मीटर की दूरी प्रदर्शित करती है एवं जिसमें मीटर तथा डेसीमीटर पढ़े जा सके। मपनी का निरूपक भिन्न निर्यात कीजिए, मपनी पर तीन मीटर छह डेसीमीटर की दूरी प्रदर्शित कीजिए, तो इसको भी आप लोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिया जाएगा, हमें आपको याद रखना है। तीस नंबर का प्रश्न होगा। इसके बाद आएगा आपके सामने खंड ग, और आपको बीस नंबर मिलेगा। इसमें देखिए आपको देगा स्मृति चित्रण, तो स्मृति चित्रण में आपको क्या क्या बनाना है बिल्कुल ध्यान से देखना। वायरल पेपर का वायरल प्रश्न है। यहाँ पे कह रहा है इस प्रश्न के दो भाग क तथा ख है, दोनों भागों के चित्र बनाना अनिवार्य है, यानी आपको क देगा और ख देगा। तो यहाँ पे देखिएगा क में आपको बता रहा है कि निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्रण पेंसिल के माध्यम से, इसमें पेंसिल से ही आपको सेट करना है, कलर का प्रयोग आपको नहीं करना होगा। खंड ग जो होगा ना इसमें पेंसिल का प्रयोग करना है। जैसे क में देखिए आपको बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे पत्तियों सहित आम बनाने के लिए दिया गया है, पपीता दिया गया है, लैंप सेट के साथ लैंप यहाँ पे दिया गया है, लौकी दिया गया है। तो तीनों में से कोई एक ही आपको बनाना है। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि जो आप आकृति बनाएंगे वो पंद्रह सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए, यानी मीटर से कम नहीं होना चाहिए। इस पॉइंट पे आपको याद रखना है, तभी जाकर आपको नंबर मिलेगा। मतलब ये नहीं कि आप छोटा सा क्या करिए, अगर आम दिया है तो आप छोटा सा ऐसे आम बना देंगे तो ये आपको नंबर नहीं मिलेगा। पंद्रह सेंटीमीटर समझ रहे हैं ना, यानी नाप के देख लीजिए, नाप लीजिए कितना बड़ा हो रहा है, उतना आपको क्या करना है, बनाना है। लिखा हुआ कि किस पॉइंट पे कितना आपको नंबर दिया जाएगा, आगे भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ये दस नंबर का खंड को आया भी आपका दस नंबर का होगा, तो दोनों में से आपको बनाना है। इसमें देखिएगा आपको ये भी बोला कि पंद्रह सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए, ये भी पेंसिल से सेट करना है। सुराही आना सीख लीजिएगा, बंद छाता, आप कप प्लेट और पुस्तक बनाना देख लीजिएगा, बिल्कुल आपके बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा। यहाँ पर भी आपको 10 नंबर मिलेगा। इसके बाद से अथवा आपको लिखा हुआ तो इसको करने की आपको जरूरत नहीं, अगर आप चाहे तो कर सकते हैं। इसमें देखिएगा मतलब भारतीय चित्रकला से संबंधित कुछ प्रश्न पूछा गया तो हमको जहां तक लग रहा है कि इसको नहीं कोई करेगा, सभी लोग क्या करेंगे, स्मृति चित्रण को ही करेंगे। तो फिलहाल इसमें भी प्रश्न दिया गया, देख सकते हैं यहाँ पर भी कुछ विकल्पी प्रश्न दिए गए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे प्रश्न दिए गए, तो इसको आप लोग मत करिएगा, आप लोग स्मृति चित्रण कर लिए, जो करना चाहता है कर सकता है। यहाँ पे मैं प्रश्न फिलहाल दिखाने की कोशिश करता हूं, आप लोग देख सकते हैं ये सारे प्रश्न दिया गया है। तो भारतीय चित्रकला को आपको नहीं करना, आप स्मृति चित्रण कर लीजिएगा, आम वगैरह बना लीजिएगा, कप प्लेट बना लीजिएगा। आ गया होगा कि 6 मार्च को जो कला का पेपर आने वाला है किस प्रकार का आएगा, और ये पेपर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल क्या है वायरल मॉडल पेपर है, हंड्रेड परसेंट ऐसा ही पेपर आपके बोर्ड परीक्षा में आने वाला है। तो इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार करेगा। वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल पे पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। और मेरे पास क्या है सभी विषयों के साथ सात सेट क्या है वायरल पेपर है, जिनको विषयों के सातों सेट वायरल पेपर का सोल्यूशन देख लेते हैं तो पंचानवे परसेंट से ऊपर नंबर पाने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। कला क्या क्या है सात सेट वायरल पेपर बनाए तो उसको देख लेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। लेकिन वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देंगे। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे ग्रुप को ज्वाइन करेंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।